अगर ये सारुक खान या दीपका पादुकोड भारतिया जन्ता पार्टी की सदस्ता ले लेती तो बिगनी पे या भगवा पे कोई सवाल ही नहीं उठता और बेसर्म रंग तो बहाना है इन बेसर्मों को बेसर्म रंग बहाना ढूटे हैं इनको असली टार्जेट जो है मुसल्मान को करना है असलामुल elim jeam प्रबीयो आज का मेरा वीडियो आज हम बात करेंगे पठान मुवी को ले कर पठान मुवी को लेकर लगातार एक ही मांग की जारी है एक ही बात की जारी है कि इस मुवी से बाएक कोट किया जाएगा जbके दस जनवरी को इस मुवी का ट्रेलर रिलीस हो चुका है और इस पठान मुवी के ट्रेलर ने दस जनवरी को दू मचा दी हर तरफ दू मचा दी थी लेकिन आज आज आप लोगों को एक वीडियो दिखाना चाहता हूँ हिंदू पंदित की जो भगवा पहन कर जो भगवा पहन कर किस तरह का डांस करता है और साथ एक पठान मुवी को लेकर बड़ी खबर बड़ी खबर आप लोगों के साथ शेयर करूँगा सबसे पहले बड़ी खबर यह हैं यह जो खबर है यह अंद बगतों को सुई की तरह चुबने वाली है खबर ये है खबर आपकी सक्रीन पर आप देख सकते हैं कि 2023 की जो मूवी आने वाली है उसमें पठान नमबर वन पर है जिनका जिस मूवी का इंतजार किया जा रहा है बहुत सारी मूवी इस 2023 में आने वाली है लेकिन टॉप नमबर वन पर पठान मूवी है जिसका बड़ी ब वीडियो देखी जिसमें एक हिंदू पंदित भगवा रंग पहन कर किस तरह का डांस कर रहा है पहरे भायो आप लोगों ने वो देखा लेकिन जो इस मुवी से बाइकोट करने की बात कर रहे हैं उन अंद वक्तों को दिखाना चाता हूं कि देखो ये भगवा पहन कर किस तरह का डांस करता है लेकिन ये नजर नहीं आएगा ये हिंदू पंदित नहीं आएगा नजर आता है सिर्फ मुसल्मान मुसल्मान की मुवी नजर आती है पठान नजर आता है खान नजर आता है कि उसे कैसे बाइकाट करना है लेकिन लेकिन मैं अंध बक्तों को बताता चलूं कि ये मुवी इसका जो पोस्टर पहले वो धूम मचा चुका है उसके बाद दो सौंग जो रिलीज किये गए वो भी धूम मचा चुके है और 10 जनवरी को तुम को सर्प्राइज मिला कि इस पठान मुवी का ट्रेलर रिलीज हुआ और वो भी सूपर हिट गया इससे अंदाजा लगा सकते हो कि जब 25 जनवरी को मुवी रिलीज होगी तो वो क्या धूम मचाएगी भड़े परदे पर ये तुम जान सकते हो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजेगा आप भी अपनी राए कुमिट में लाजमी दीजेगा कि पठार मुवी रिलीज होने वाली है आप लोग देखने जाएंगे या नहीं देखने जाएंगे रिलीज होगी सूपर हिट होगी